कक्षा बारहवीं एसपी में हम देखेंगे छः पॉइंट चार कार्य सूची तो कंपनी की सभा में जो कार्य करने हो, उन कार्यों की सूची को कार्य सूची या एजेंडा कहते हैं। अर्थात सभा को जो कार्य करने हो, उनके क्रम दर्शाते हैं। उसे सभा का एजेंडा के रूप में भी जाना जाता। इंग्लिश में बोलते हैं एजेंडा, हिंदी में बोलते कार्यसूची। जैसे शादी होती है तब इतने बजे मंडप मुहूर्त होगा, इतने बजे गणेश स्थापना होगी, इतने बजे बारात आएगी और वो सब सूची होती है ना, इतने बजे भोजन होगा, सब पहले से, सबसे पहले कार्ड में यही देखते हैं कितने बजे भोजन है। उसी तरह कार्यसूची भाई, जैसे आपका टाइम टेबल होता है, सात से साढ़े सात प्रार्थना हो गई, साढ़े सात से आपका क्लास शुरू होता है, वो कार्यसूची। उसी तरह जिस क्रम में कार्य करना होता है, उस कार्य की सूची होती है, उसे एजेंडा या कार्यसूची के नाम से जाना जाता है। उद्देश्य, कंपनी सभा में से संबंधित सदस्यों को नोटिस के साथ कार्यसूची भेजती है। नोटिस देती है, उसके साथ एक कागज़ और होता है कि इस तरह से नोटिस ये है कि भाई ये मीटिंग होने वाली, उसके काम तो इतने बजे ये होगा, इतने बजे ये होगा, कार्य की सूची भेजी जाती है। जिससे सभा में कौन से कार्य करने हैं उनकी माहिती सदस्यों को मिलती है। सदस्य अपने अभिप्राय के संबंध में चर्चा विचारणा कर सकते हैं। तो पहले से सदस्यों को कार्यसूची मिल जाती है तो पहले से ही देख लेते हैं कि भाई हमें इसमें कितने बजे पहुँचना है, कब इम्पोर्टेंट मीटिंग हो, मेरे पास अगर टाइम नहीं है तो लास्ट वाला मुद्दा जब चर्चा हो तब मैं चला जाऊँगा, ऐसे कुछ भी। तो वो खुद पहले से निर्णय ले पाए कि क्या चर्चा करनी है, क्या आंसर देना है, कब वोटिंग होगा, कब मुझे किस बात में बोलना है, मुझे कौन से प्रश्न पूछने हैं, वो सब तो पहले से महत्वपूर्ण कार्य कोई रह ना जाए इसके बारे में भी वो पहले से सोच सकता है। और महत्वपूर्ण कार्य रह बाकी न रह जाए या दोबारा करना ना पड़े, इसलिए भी कार्यसूची करनी पड़ती है। महत्व, कार्यसूची के अनुसार कार्य हाथ पर लिए जा सकते हैं। क्रमशः कार्य करने की सरलता रहती है। देखो इसका महत्व क्या होता है कि भाई कार्य कोई रह ना जाए, क्रम में कार्य करेंगे ना तो कार्य करने में आसानी रहेगी, मिक्स नहीं हो जाएगा। पहले से ही आपको पता होगा कि भाई इसी नंबर पर ये करना है, तो आपका काम भी त्वरित होता जाएगा, क्योंकि आपको पता है कि पहले यही काम करना है उसके बाद दूसरा। और अगर पहले से क्लियर नहीं होता है तो आपके दिमाग में पहले ये काम करूँ या पहले वो काम करूँ, आप कंफ्यूज हो जाते हो। लेकिन पहले से ही पता होता है तो आप एक के बाद एक काम सब आसानी से कर लेते हो और जुड़े हुए सब संकलित किया जा सकता है। उस कार्य के साथ कुछ भी जुड़ा हुआ है तो उसको एकत्र भी कर सकते हो। सभा के दौरान चेयरमैन और सेक्रेटरी कार्य सूची पर अपनी टिप्पणी भी लिखते हैं। अब कार्य सूची पर चेयरमैन और सेक्रेटरी वो टिप्पणी भी लिखते रहते हैं। कर्तव्य, कंपनी के संचालक मंडल के साथ चर्चा विचारणा करके कार्यसूची तैयार करनी पड़ती है। सेक्रेटरी को क्या है कि संचालक मंडल के साथ पहले बैठकर के बात करनी पड़ेगी कि कितने बजे मीटिंग शुरू होगी, कितने बजे कौन से मुद्दे पर चर्चा करनी, कितने बजे ब्रेक लेना है, कब नाश्ता, कब ये, ऐसी चीज़ें। कार्यसूची की पद्धति उनके साथ सेक्रेटरी को निश्चित करनी पड़ती है। सभा चालू हो उस उस समय दौरान कार्यसूची में दर्शाए कार्यों में के संबंध में हुए कार्यवाही की नोंद करना है। सभा में जो कार्यसूची उसी अनुसार काम चल रहा है कि नहीं, बैठे बैठे उसको जब मीटिंग चल रही, सभा चल रही, तब उसे वो सब नोट करना है कि यह पाँच से सात ये मुद्दे पे चर्चा हो रही है कि नहीं, उसकी टिप्पणी लिखनी है। हर चीज़ की क्या उसको टिप्पणी लिखनी सेक्रेटरी को, उसका कर्तव्य है। महत्व की कोई बात सभा के दौरान ध्यान खींचना है तो सेक्रेटरी का इम्पोर्ट सेक्रेटरी का कर्तव्य है कि कोई इम्पोर्टेंट बात है तो सभी सभा में उपस्थित हुए व्यक्तियों का ध्यान खींचना और उनको आकर्षित करके उनको बताना कि देखो यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये मुद्दा इंपॉर्टेंट है, महत्व का है। कोई अगर बातें कर रहे हो, कोई वोटिंग का काम हो, कोई महत्वपूर्ण निर्णय लेना हो, तब सबका ध्यान खींचना चाहिए। सभा के लिए कानूनी बाबतों से के संबंध में ध्यान दिलाना। सभा के अंदर अगर कोई कानूनी ऐसी बात हो, कोई गलती हो जिसमें कानूनी प्रावधान हो, तो सबका ध्यान खींचना भी देखो ऐसी गलती होगी तो ये कानूनी सज़ा है, इस तरह से हम लोगों को इसके लिए जिम्मेदार ये यह व्यक्ति होंगे, ये सब समझाया जाता है। बैठक व्यवस्था करना, एजेंडा के संदर्भ में सदस्यों को विवरण मंगाना व देना, हाजिर सदस्यों की सही लेना, मसौदे पर मसौदे मतलब करा, जरूरी परिवर्तन करके अंतिम ठहराव करना, उसकी मंजूरी लेना, ये सब कार्य किए थे। व्यक्ति को बराबर क्रम में बिठाना, बिठाने की व्यवस्था देखना, सदस्यों का विवरण मांगना, हाजिर सदस्य पर तक देखना, अंतिम ठहराव और मंजूरी सबकी लेना, ये सब काम सेक्रेटरी का है। सदस्य का आभार मानना, जब सब मीटिंग पूरी हो जाती है तब सभी सदस्यों का आभार माना जाता है, सेक्रेटरी का ये कर्तव्य है, ये इंपॉर्टेंट है। सभा की गण संख्या, कोरम यानी सभा में उपस्थित हुए व्यक्तियों की संख्या को गण संख्या कहते हैं। कंपनी की सभा की कार्यवाही के लिए कम से कम अमुक सदस्य हाजिर जरूर होने चाहिए, जिससे सभा की कार्यवाही कानून के रूप से माना जाए। अब दस में से एक सदस्य उपस्थित हो तो कानूनी रूप से उसको लीगल माना नहीं जाता है, बहुमति होनी चाहिए, उसके लिए कितना, तो गण संख्या, कार्य साधक संख्या या कोरम के रूप में पहचाना जाता है। तो जितने सदस्य कानूनी रूप से उपस्थित होने चाहिए उस व्यक्ति को कोरम गण संख्या के रूप में जाना जाता है।
आज के कंप्यूटर, इंटरनेट, टेली टेक्नोलॉजी के आधुनिक युग में वीडियो कॉन्फ्रेंस या अन्य ऑडियो विजुअल माध्यमों से संचालकों की सभा में संचालकों की हाजिरी को कोरम माना जाता है। अब जब कोई व्यक्ति विदेश में बैठा हुआ हो तो उसको विदेश में ऑडियो कॉन्फ्रेंस या वीडियो कॉन्फ्रेंस या इंटरनेट के द्वारा अगर वो जुड़ा हुआ है तो उसको हाजिर माना जाता है। प्रत्येक सभा में कम से कम कुछ सदस्य हाजिर होने चाहिए, उसे क्या कहते हैं? कोरम। इसके अभाव से सभा कार्यवाही कानूनी नहीं गिनी जाएगी और सभा रद्द। अगर दस में से कम से कम सात सदस्य उपस्थित रहेंगे तो सभा चलेगी, लेकिन सात उपस्थित नहीं गए तो सभा क्या मानी जाएगी? रद्द। तो कितनी संख्या वो यहाँ पर दिया गया, ये इंपॉर्टेंट है। सार्वजनिक कंपनी की बाबत में एक हजार अंशधारक हो, अंशधारक कितने हो? हजार, तो उनकी हाजिरी में हाजिरी पाँच सदस्यों की, हजार आपके पास शेयर हो धारक हो तो पाँच सदस्य उपस्थित होने चाहिए, दो हजार हो तो दस, तीन हजार शेयर हो तो पंद्रह, ऐसे। और एक हजार से पाँच हजार तक अगर शेयर धारक हो तो पंद्रह सदस्य उपस्थित होने चाहिए। और पाँच हजार से ज़्यादा आपकी आपने कंपनी के शेयर बेचे हो तो पाँच हजार सदस्य होंगे तो उसमें कम से कम तीस सदस्य हाजिर होने चाहिए। अगर मेरी कंपनी के हज़ार शेयर धारक है तो मुझे कितने सदस्यों को उपस्थित करना है? पाँच। अगर मेरी कंपनी के एक हज़ार से पाँच हज़ार शेयर धारक है तो मुझे कम से कम कितने सदस्यों को सभा में बुलाना है? पंद्रह उपस्थित होने ही चाहिए। और पाँच हज़ार से अधिक सदस्य हो तो कम से कम तीस सदस्य उपस्थित होने चाहिए, तो ही सभा की कोरम मानी जाएगी और सभा चलेगी। अब उनतीस होंगे तो भी सदा रद्द, सभा रद्द होगी, और इकतीस या पैंतीस चलेंगे, कम से कम बोला यानी तीस तो होने ही चाहिए उपस्थित, तीस से कम नहीं चलेंगे, तीस से ज़्यादा चलेंगे। निजी कंपनी हो तो व्यक्तिगत रूप से हाजिर रहे ऐसे दो सदस्य हो तो भी सभा जायज मानी जाएगी, सभा चालू रहेगी, सभा रद्द नहीं होगी। रद्द रखी सभा जब मिले तब नियत समय के तीस मिनट में कार्य साधक संख्या न हो तो हाजिर रहे सदस्यों की संख्या को ही कार्य साधक संख्या मान ली जाती है और सभा की कार्यवाही पूर्ण की जाती है। एक बार कैंसिल हो गई सभा, फिर वापस समय दिया गया, फिर वापस सदस्यों को बुलाया गया, तब दूसरी बार सभा में भी सदस्य उपस्थित ना रहे तो 30 मिनट रात देखने के बाद जितनी भी संख्या हो उतनी संख्या में सभा चालू करके पूरी कर देनी चाहिए। जितनी संख्या उपस्थित हो भले ये मात्रा में ना हो तो भी सभा दूसरी बार रद्द नहीं करनी, उसको पूर्ण कर लेनी है। एकल व्यक्ति की कंपनी के संदर्भ में उपयुक्त तो कोई भी प्रावधान लागू पड़ता, एकल व्यक्ति स्वयं अकेला मीटिंग करेगा।
चेयरमैन या सभापति मतलब कौन? सभा का जो संबोधन करता है, सभा को हैंडल करता है, सभा के अंदर जो भी सभी इंफॉर्मेशन और पूरी सभा को संभालता है, उसे कहते हैं सभापति। सभा की कार्यवाही चलाने के लिए सदस्यों द्वारा जिस व्यक्ति की पसंदगी की जाती है, वह व्यक्ति चेयरमैन के रूप में पहचाना जाता है। सभा की कार्यवाही योग्य रूप से चलाने के लिए, सभा के संचालन करने के लिए सदस्यों के द्वारा एक व्यक्ति को चुना जाता है, उस व्यक्ति को चेयरमैन या सभापति कहते हैं। सदस्यों के द्वारा एक व्यक्ति को चुना जाता है जो सभा का पूरा काम संभालता है, उसे कहते हैं सभापति। चेयरमैन की पसंदगी का महत्व, सभा की कार्यवाही और कामकाज व्यक्तिगत रूप से शांत वातावरण में चलाने के लिए कंपनी सभा के बड़े रूप में जिस व्यक्ति को मनो मनोनीत करे उसे सभा का चेयरमैन कहा जाए। कंपनी के द्वारा अच्छे रूप से सभा चलाई जाए, सभा में कोई गड़बड़ ना हो, सभा में कोई झगड़ा ना हो, सबको शांति से उत्तर देने चाहिए, किसी के गलत उत्तर सवाल में भी शांति से उत्तर दे, पूरी सभा का हैंडल कर पाए, वातावरण शांत रख पाए, सभी सदस्यों को संतोषजनक उत्तर दे पाए, समझा पाए, ऐसे व्यक्तियों की नियुक्ति करना उसे कहते हैं चेयरमैन, जो सभा का संचालन करता है। यदि सभा में किसी चेयरमैन की पसंदगी ना की गई हो तो वह सभा कायदेसर मानी जाती नहीं। कंपलसरी सभापति का नियुक्ति करना बहुत जरूरी। सामान्यतः संचालकों का प्रमुख सभापति के रूप में, ज़्यादातर संचालकों में से कोई एक संचालक होगा वो सभापति बन जाता है, पूरी सभा को हैंडल करता है, सभा का संबोधन करता है। चेयरमैन समग्र सभा का चलाना संभालना है, चेयरमैन ही पूरी सभा को चलाता है। सभा में काम करना और सभा में कौन से समय के अनुसार कार्य चल रहा है कि नहीं, वो सब देखने का काम उसका है। सभा के निर्धारित कार्य निश्चित क्रम में व्यवस्थित रूप से हो, जरूरी चर्चा विचारणा, अंत में योग्य निर्णय हो, ठहराव पारित हो, ये सभी भूमिका कौन निभाएगा? सभापति। यदि कोई संचालक सभापति के रूप में कार्य करने के लिए तैयार ना हो या सभा के निर्धा निर्धारित समय के बाद पंद्रह मिनट में कोई संचालक हाजिर ना हो तो हाजिर रहे सदस्य में से कोई एक व्यक्ति, देखो अब सब सभा का संचालन कोई एक व्यक्ति जैसे हर्षद सर को बोला है आप सभा का संचालन करना, दूसरे दिन वो उपस्थित रहते नहीं। अब अब जो भी उपस्थित है उसमें से कोई एक टीचर आगे आके सभा का संचालन कर लेगा। उसी तरह सभा का संचालन करने वाला जब व्यक्ति समय पर हाजिर ना हो तो पंद्रह मिनट पहले किसी एक संचालक को उपस्थित करके सभा को उसका सभापति नियुक्त करके उसको सभा चलाने के लिए दे दी जाती। एकल व्यक्ति में ऐसा कोई नियम लागू पड़ता। यहाँ तक हम रख रखते, योग्यता देखेंगे कल।